हाई गाई माईसर पासिस्टमार सिविल इंगियर आज की वीडियो में हमें एक खास टॉपिक दिखेंगे जो की कॉंसेट पेसिस अधारीत है जो कि आपका टेक्निकल पॉइंट ओफ यह वाँ कंपर्शन एक्जाम से बहुत हिंद मैन है इसमें हम देखेंगे क्या देखेंग कि अव्क सकता हमित्य dinosaurs भी आपका structural डिजाइनिंग का वर्क होता है तो उस्में मिजर्मेंप होता है वह आपका है कंप्रेसिब मिजर्मेंट एंद का का मिजर्मेंट होता है कि अपकर किया जाता है जितना भी आपका कंप्रेसिव इसका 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 डिटेशन देखेंगे कि हम इसको किसे कर सकते हैं तो आप जाते हैं कि फोर्स बरावर आपका क्या होता है मास इंटू इसलेशन का वेलू आप जाते हैं कि फिक्स वेलू होता है यहां पर हम देख रहे हैं कि आपका वेलू आगया रहाइं यहां इसको लिख सकते हैं यहां से हम लिख सकते हैं यारी हैं आपका कि 1 kg ब्राबर यारी 1 kg मास के लिए नाज प्रण यहां से हम इजी तरिका से नेक्स केडिलेशन कर सकते हैं से कि 1 kg पर से केड़ी पर सेंटी मीटर स्क्वार कितना नीटर्ण पर mêmes स्क्वार्ण कितना न्युटर् यह आपको हो गया नैट पॉइट वहां न्यूटर्स यह सकते हैं इतुभू अब यहां से हम convert कर सकते हैं कि 9.8 over Newton और 1 cm का भेलु क्या होता है? 10 mm होता है इसको 10 mm में हम convert करेंगे क्यों? क्योंकि हमको convert किसमें करना है? Newton per mm square में तो kg को तो हम Newton में convert कर चुके हैं लेकिन आप cm2 को किसमें convert करेंगे? 10 mm2 में इसका खास दिया रखना है तो आपका यह भेलु हो गया 10 mm into 10 mm जब हम यहां से calculation करेंगे क्या जाएगा? 9.81 बटे 100 और यह आपका क्या हो जाएगा? Newton per mm2 यहां से भेलु consider करने के बाद आपका जाएगा 0.0981 Newton per mm2 हम यहां से easy तरिका से consider कर चुके हैं अब हम next step में दिखेंगे कि आपका जो ठड़ है आपका कि 1 Newton per mm2 ब्राबर कितना kg per cm2 होगा? तो हम यहां से easy तरिका से convert कर सकते हैं ठाट पाट के लिए आप देख रहे हैं कि आपका 0.0981 Newton per mm2 ब्राबर आपका क्या वेलू आला है? 1 kg per cm2 हम यहां से convert कर सकते हैं कि 1 Newton per mm2 ब्राबर कितना kg per cm2 होगा? यादि 1 Newton per mm2 ब्राबर आपके कितना होगा? 1 बटे 0.0981 और यह क्या जागा? kg per cm2 जब आप 1 बटे 0.0981 किजेगा तो इसका जो भेलू आपका आएगा वह आपका आएगा 10.194 kg per cm2 हम यहां से easy तरीका से calibrate कर चुके हैं इसमें एक चीज और खास हम बताएंगे आपका कि यह जो भेलू आपका होता है Newton per mm2 जो आपका निकल करा रहा है Newton per mm2 यानि यह जो भेलू है इसके बराबर आपका होता है Megapascal यानि क्या होता है Megapascal यह compressive stand का आपका SI unit होता है Megapascal और हम इस चीज इसमें जानेंगे क्या जानेंगे खास चीज देख रहे हैं कि 1 Newton per mm2 ब्राबर जो आपका वेलू आया 1 Newton per mm2 ब्राबर आपका 1 Megapascal हो रहा है Megapascal भेलू आ रहा है और इसके बराबर आपका होता है 145 PSI याने Pound per square inch तो इसका जो वेलू यूज हम लोग किया जाता है यह आपका United region में compressive strength and cell strength measurement प्रिए किया जाता है